कि अबिकापूर का नजारा है जो कि आप देख सकते हैं हमारे इस ब्लोग में आक्सिजन देखिए यही है कुछ जो कि ठका हुआ है लेकिन ब्लोग में कि अबिका पने टो विंदन कर दो कर दो कर दो हाई हेलो नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप आई होप की अच्छे ही होंगे मैं राकेस कश्याप मा मा माया की नगरी अंबिकापूर से आप सभी लोगों को आज के अपने नए ब्लोक में आपका स्वागत करता हूं तो आज हमाये हैं घुमने के लिए आक्सीजन पार जो की महमाया पहाड के उपर इस्तित है और काफी सुंदर और मनमोहग यगा है जो की आप देख सकते हैं चारों तरफ से घिरा हुआ पेड़ पौधे और आस्मान से भरा हुआ हमारा सहर अंबिकापूर यहां से दिखता है तो चलिए और भी देखते हैं अंबिकापूर के अद्भूत ना जा रहें अंबिकापूर बढ़ा है बस्तित है हर वपला लूए-णार ड़ने प Cravतान मज़च्न से लेंख हना में आसाता हां स japanese हां हर गerin मेंग मैं ग्रुट हुआ है टेन झाल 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 लोग टावर के उपर जा रहे हैं कुछ के कहने पर जो की काफी वहां से पूरा हमारा अंभी का पूर जो है वो दिखता है क्यों को दिखता है ना यहीं से दिख रहा है अभी दिखेगा झाल यह दो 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 झाल झाल तेरा घर कहा है पता है यह पूरा अंभीकापूर का नजारा है जो कि आप देख सकते हैं हमारे इस ब्लॉक में आक्सिजन पार्क से देखिए यहां उच्छे उच्छे चटान है जो कि काफी बड़े हैं हुआ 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 है हुआ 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 है झाल झाल यह आक्सिजन पार्क का सेल्फी पॉइंट है जहांकि आके हम लोग सेल्फी और रील वग्यरा बनाते हैं यहां से पूरे अंभिकापूर को देखा जा सकता है जो की काफी अद्भुत और खुबसूरत दिखता है तो चलिए चलते हैं और देखते हैं यहां से अंभिकापूर का अद्भुत नजारा आप देख सकते हैं कि यहां सेल्फी खिचा रहे हैं और देखिए सामने दो टावर कितने अच्छे दिख रहे हैं जो की अद्भुत तरीके से ऐसा लग रहा है महनों जैसे अब आप देख सकते हैं यहां से पूरे अंभिकापूर को जो जो कि काफी खुपसूरत और गिस्तेत रूप में दिखाई पड़ता है और ये जो महमाया पहाड के उपर बना हुआ है ये चारों तरफ से पहाड से घिरा हुआ है जो कि तो आप देख सकते हैं कि कुस यहां पे ठख चुका है और चल भी नहीं पा रहा है ऐसा लग रहा है कि अब इसको टांग के लिए जाना पड़ेगा और बोलते के साथ ही देखिए कि दोड़ने लगा है काफी स्पीड से कुस इतना स्पीड ना दोड़ो तुमसे ना हो पाएगा और चल रहा है कुस अपने पैर को लंग आते हुए दिच्चिक धाक देखिए यही है कुस जो कि ठका हुआ है लेकिन ब्लॉग में अच्छा दिखने के लिए दौल रहा है तो आप देख सकते हैं यहां पे ताफी अच्छी फूल लगाया गया है जोगी काफी खुब्सूरत दिखने हैं और आपको भी दिखाते हैं चलिए आई और यहां पर देखिए बच्चों के खिलने के लिए काफी अच्छी बिवस्ता की गई है जुला वग्यारा साड़े कुस लगाया गया है और यहां से आपको अच्छा दिखता है तो चलिए आपको दिखाते हैं अंबिकापूर का अध्भूत नजारा तो आप देख सकते हैं कि हमारा अक्सीजन पार्क जो की काफी पत्थरों से भरा हुआ है चारों तरफ पहाड के उपर बसा हुआ अक्सीजन पार्क बनाया गया है जो की मामाया पहाड के उपर है तो आप जब भी अम्रीकापूरा है तो हमारे अक्सीजन पार्क में जरूरा है और यहां काजबूत नजारा देखें चलिए चलते हैं और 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 भी चीज आपको दिखाते हैं तो अभी आपने देखा हमारे सहर का अक्सीजन पार्क अगर आपको अच्छा लगा होगा तो कमेंट्स करें लाइक करें सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और वेल की घंटी बजाएं और हमारा चैनल देखते रहें इसी के साथ आज का ब्लोग मैं यहीं समाप्त करता हूं जैए 36 गड़ा हुआ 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 है